जिन लड़कियों ने ये फिल्म बनाने के लिए हमें मजबूर किया था वो संखा में तो बहुत है आज कुछ हमारी बहन इधर आई हुई है आपसे मुलाकात होगी मैं स्रीप एक छोटा सा इंसिदेंस बता दू जो बिना बताए इस फिल्म की जर कहां है वो आप लोगों को समझ में नहीं आएगा यहाँ पर आपके साथ मुलाकात होगी शुरूती की चित्रा की अथिरा की मैं जब पहले बार शुरूती चित्रा से मिलने गए थे एर्णाकुलम शहर से थोड़े दूर एक छोटा सा जागा पर उनकी घर था उस घर में बिजली नहीं थी क्योंकि बिजली काट दिया गया था और ये लोग जब खाना बनाने के लिए सबजी लेके आते थे उनकी बैक छिन लिया जाता था रात रात भर बिना खाए बिना बिजली की ये लोग दीन बिताते थे जब मैं इंटर्व्यू करने गया था ये 2015-2016 की बात है दर्वाजा की जो पार्ट है इतना सा स्पेस था जिन में से लाइट आ रहा था उसी लाइट में मैंने इन लड़कियों की इंटर्व्यू किया था तो अब समझ सकते हैं कि इनकी इमोशन की इनकी खुलेपन की इनकी अजादी की जिस तरह लोगों ने मिश्यूस किये और उनको इस मुकाम में खड़ा कर दिये थे वो ही था हमारी इस फिल्म बनाने की इंस्पिरेशन देखिए ये 26 लोग में कोई भी आईस आईस के ओर नहीं गई है मगर उसके भी ज्यादा वहां नहीं गए मगर हमारा समरक्षन नहीं हम नहीं समरक्षन दिये तो हम आश्रविद्या समाज अर आचारी जी हम सब लोग मदद नहीं किये तो उनको साथ भी ऐसा ही हो रहता था मैई भी माइड हापने मुझे दिया है आप प्लीज इनको देचे हैं हमारी फिल्म को इतना प्यार देने के लिए यहां आने के लिए और थांक्यू सो मच आप लोगों को आप यहां आये और मैं बहुत खुश हूँ कि मैं इन लोगों से मिल पारी हूं आज बस इना ही बोलना बहुत गर्व महसूस हो रहा है कि इस मुव्मेंट का मैं पार्ट रह सकी और मैं थांक्यू कहना चाहूं कि विपुल्ष दादा और आश्रण शाह को कि उनके वज़े से यह जो पिचर बनी है जो लोगों तक पहुची है और दॉला चौरत नाम वो तो मतलब एक अक्टर के हमारे लिए नहीं हो सकती है अच्छी बात यह है कि सिर्फ फिल्म बना के हमने उसे वहीं नहीं छोड़ दिया आगे भी जो कुछ हम कर सकते थे वह हम कर रहे हैं बहुत लोगों ने क्वेस्टिन्स पूछे थे कि क्या हुआ है किसी के साथ हुआ भी है नहीं I'm sure आधे answers आप को फिल्म देखके मिल गए होंगे आधे आज मिल जाएं अभी एसी फिल्म के लिए box office collection के लिए मैं क्या ही करूं क्या ही बोलने हूं because I think firstly as an actor box office just means की और लोग जाके देख रहे है आपकी फिल्म अभी internationally release हुई है and from Sweden, Denmark, UK में वो बैन उठाया गया है and finally release करें UK में US से तो उनकी वीडियोस देखे internationally भी देखे as an actor बहुत बहुत खुशी होती है and अभी भी West Bengal में बैंड है I hope कि हमारे इंडिया में हर जगा वो दिखाया जाए freely ताकि लोग देखे करें कि उनको पसंद आया या नहीं but बहुत प्यार मिल रहा है तो बहुत बहुत अच्छा लग रहा है small news also about you, how do you see the response from the viewers and the box office relation of the movie? I think response of the viewers हम लोग भी सब social media पे देख सकते है and इतने लोग जा रहे है footfalls इतने है theater में तो feels great and the response also I feel like I'm living a dream I don't know कि ये सपनाय की reality है की latest खबर जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले